मुंबई के खिलाफ लगातार तीसरा मैच जीतने उतरेगी। चेन्नई, धोनी और रोहित पर रहेंगी निगाहें। दोनों टीमों के बीच आंकड़े की बात करें तो मुंबई और चेन्नई के बीच अब तक आईपीएल में कुल 36 मुकाबले खेले गए हैं। इनमें से मुंबई ने 20 और चेन्नई ने 16 मैच खेले हैं। वानखेड़े में दोनों टीमें 12 बार आमने सामने आ चुकी हैं। आईपीएल 2024 में आज वह मुकाबला खेला जाएगा, जिसका फैंस को बेसब्री से इंतजार रहता है। दो चिर प्रतिद्वंद्वी टीमें आज आमने सामने होंगी। इन दोनों टीमों का आईपीएल पर राज रहा है और पांच पांच बार खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। आईपीएल के सत्रहवें सीजन के सुपर संडे में आज डबल हेडर का दूसरा मुकाबला मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच वानखेड़े में खेला जाएगा। इस मैच को आईपीएल का एल क्लासिको भी कहा जाता है, क्योंकि दोनों लीग की सबसे सफल टीमें हैं। एल क्लासिको स्पेनिश शब्द है। वानखेड़े में दोनों टीमें बारह बार आमने सामने आ चुकी हैं। इनमें से मुंबई ने सात और चेन्नई ने पाँच मुकाबले जीते हैं। हालाँकि दोनों टीमों के बीच पिछले दो मुकाबलों की बात करें तो चेन्नई ने दोनों में जीत हासिल की है। सीएसके ने ये दोनों मैच चेज करते हुए जीते हैं। ऐसे में आज चेन्नई की टीम मुंबई के खिलाफ लगातार तीसरा मैच जीतने उतरेगी। खास बात तो यह है कि दोनों टीमों के कप्तान नए हैं। मुंबई की टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या और चेन्नई की टीम की कप्तानी ऋतुराज गायकवाड़ कर रहे हैं। अंक तालिका में चेन्नई की टीम छह अंक लेकर तीसरे स्थान पर है, जबकि मुंबई की टीम चार अंकों के साथ सातवें स्थान पर है। चेन्नई ने अपने पाँच में से तीन मुकाबले जीते हैं। वहीं मुंबई के लिए सीजन की शुरुआत खराब रही थी। उसने लगातार तीन मैच गंवाए थे, लेकिन टीम फिर लइये में लौटी और अपने पिछले दोनों मुकाबले जीते हैं। वहीं सीएसके की टीम ने शुरू में अपने दोनों मुकाबले जीते। इसके बाद दिल्ली और हैदराबाद के खिलाफ टीम को हार का सामना करना पड़ा था। हालाँकि कोलकाता को हराकर सीएसके की टीम जीत की पटरी पर वापस आई। टीम की बात करें, मुंबई की पूरी टीम फिलहाल फिट है। सूर्यकुमार यादव की वापसी के बाद से टीम का मध्यक्रम काफी मजबूत हुआ है। ईशान किशन और रोहित शर्मा अच्छी शुरुआत दे रहे हैं।